ओम सिरी गनेशाय नमा दोस्तू एश्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हारदिक स्वागत हैं मिथुन आशी वालो अब आप अपने दोनों हातों में मिठाई का डिब्बा ले लो क्योंकि अब आपको 13 जुलाई से 27 जुलाई यानि की इन 15 दिनों में मिलने वाली हैं बहुत बड़ी खुशकवरी जा दोस्तों आपको बता दें कि इन 15 दिनों का शमय शाइनाथ की किर्फ़ से आपके लिए बहुत अच्छा समय रहने वाला है जा दोस्तों पांच सुब समाचार और बड़ा सर्प्राइज मिलेगा आपको इन 15 दिनों में इसलिए सारे काम छोड़कर वीडियो अभी देखें और पूरा देखें बिना काटे बिना इसकेप की हुए बहुत महत्पपूर्ण वीडियो हैं आपकी राशी वालों के लिए 13 जुलाई से 27 जुलाई याने कि इन 15 दिनों का शम्पूर्ण शटीक रासी फल कि किस प्रकार शाइनात के किरपा से यह समय आपके लिए बहुती अच्छा समय साबित होगा कौन-कौन से पांच सुब समाचार और बड़ा सर्प्राइज आपको इन 15 दिनों में मिलेगा इस वीडियो के माद्दियम से हम आपको वही बताएंगे जा दोस्तो वीडियो को आगे सुरू करें सबसे पहला आपसे रिक्वेस्ट करते हैं इस वीडियो को लाइक जरू करें और सच्च दिल से कमेंट्स बोक्स में जैज शाइनात अवश्य लिखें जिससे आपकी समस्त मनुक्रामने पूर्ण हो तो चलिए दोस्तो बात करते हैं किस प्रकार रहेगा आपकी राशिवालों के लिए 13 जुलाई से 27 जुलाई याने कि इन 15 दिनों का यह है बहत्पपोन समय दोस्तो यह समय आप धर्रे वे विवेक का उपियोग करके किसी भी समस्या को सुल जाने में शक्सम रहेंगे आर्थिक पक्ष पहले से अधिक मजबूत इस्तिती में रहेगा परिवार के लोगों की छोटी मोटी जरूरतों का ध्यान रखना आपको खुशी प्रदान करेगा पुराने मित्रों से भी मुलाकात हो सकती है पुराने गलतियों से सीख कर आप और अधिक बहतरीन नीतियों पर विचार विमर्ज करेंगे स्वैम को उत्तम इस्तिती में पाएंगे और सफलता भी आपको हासिन होगी घर के नवीनी करण तथा शाज सज्जा संबंदी कोई रूप देखा भी बनेगी शातिसात धर्मिक तथा आध्यात्मिक गति विद्यों में आपका रुजहन रहेगा किसी जरुतमंद की मदद करने से आपको आत्मिक खुसी भी प्राप्त होगी किसी सुबचिंतक का आशिरवाद वे सुब कामनाएं आपके लिए वर्दान साबित होंगी दोस्तों सातिसात यह समय आप किसी रुक हुए काम को पूर्ण रूप से संपन करने में सफल रहेंगे बहतर करने के लिए आप कुछ शकारत्मक बदलाव लाने पर विचार करेंगे आपके विनर्म श्वभाव की वजए से समाज वे संबंदियों में उचित इस्तान बना रहेगा आपकी योग्गता वे छमता लोगों के सामने आने से उनके दिल में आपके प्रती विसेश संब्मान रहेगा किसी जरुतमंद मित्र की मदद करने से आत्मिक शांती आपको प्राप्त होगी कुछ समय परिवार के साथ हास परियास तथा मनोरण्यन संबंदी कार्रों में व्यतित होगा दोस्तों साथ इसाथ यह समय दोड़ धूप की अधिक्ता तो रहेगी परन्तु घरों की सफलता आपकी ठकान को दूर भी कर देगी समय की चाल अब आपके पक्ष में हैं अनुबवी लोगों का आपको साथ मिलेगा साथ साथ कभी कभी किसी काम में मनो अनुकूल परिणाम ना मिलने से आपको ऐस हैजता महसूस होगी परन्तु जल्द ही समाधान भी प्राप्त होगा व्यर्थ के कामों में आप समय नष्ट ना करें तता खर्चे भी बजट के अनुसारी करें तो अच्छा रहेगा आर्थिक मामलों में काफी सूज बूज कर वैसोच विचार विमर्स करके आप निर्ण एले किसी प्रकार का विश्वास गहत या धोका हो सकता है अपना कोई भी प्लान किसी के समक्ष सरवाजनिक आप ना करें तथा अपनी महत्पपूर्ण वस्तूओं को बहुत अधिक समाल कर रखें किसी नजदी की व्यक्ति से अचानक ही किसी मुद्दे पर वाद विवाद उत्पन हो सकता है शान्ति पून ढंग से आप मामला सुल जाएं अपनी गतिविदियों तथा योजनाओं के बारे में किसी से आप चर्चा ना करें उन्हें गुप्त रखें दोस्तों साथि साथ वाहन या कोई भी मसीनरी संबंदी उपकरन बहुत ध्यान पूर्वक इस्तमाल करें किसी रिष्टेदार से संबंदित कोई एप्रिय या एप सुबसमचार आपको मिल सकता है घर्चों की अधिक्ता पर अंकुस लगा कर रखना आवश्चक है साथि साथ अपने रिष्टेदारों के साथ संबंद खराब होने की आशंका है इसलिए कुरोधी स्वबाब पर आप नियंतन रखें साथिसाथ अध्यनरत विद्ध्यारती आलस की वज़े से पढ़ाई में भी पिछड सकते हैं किसी प्रकार की यात्रा को करने से आप परेज करें क्योंकि किसी भी प्रकार का फाइदा ना होने की इस्तिती लग रही है शंतान की परेशानियों में आपका शयोग सर्वोत्तम रहेगा दोस्तो बात अगर आपकी लव लाइफ की करें तो यह समय पती पतनी के बीच आपसी समंझस मधुर रहेगा पुराने मित्र से मुलाकात प्रसन तादेगी तथा पुराने यादे भी ताजी होंगी घर का वातावरण खुसनुमा बना रहेगा जीवन साती के साथ भी संबंद मधुर तापून रहेगे अध्यदिक वेश्टता के बाबुजूद भी घर परिवार पर शमय देना परिवारिक संबंदों को और अधिक मजबूत करेगा तथा घर का वातावरण खुसनुमा बना रहेगा शाती सात जीवन साती का सायोग परिवार के वातावरण को शांती पून तथा अनुसासित बना कर रखेगा किसी मांगलिक कारे संबंदी योजना भी बन सकती है दोस्तो प्रेम जीवन के दरश्टी कौन से यह समय आपके लिए बहुती अच्छा साबित होने वाला है इस समय का आप अवश्य ही लाब उठाएं दोस्तो बात अगर आपके वैवसाय और केरियर की करें तो यह समय आप अपने करेच्छेतर में अपनी कतिविद्यों में और अधिक सुधार लाने का प्रेतन करेंगे परंतु डील करते समय बहुत अधिक चोकन्ना रहने की आपको आवश्य रकता है थोड़ी सी असावधानी या फिर गलती का बड़ा खाम्याजा आपको भूगतना भी पड़ सकता है नोकरी में कोई तरक्की मिलने की भी उम्मीद है किसी उच्च वैवरिष्ट अधिकारी के सैयोग से राजिकिये काम पूर्ण होंगे कहीं से रुका हुआ या उधार दिया हुआ पैसा भी आपको वापस मिल सकता है वैविशाय में बहुत अधिक कार्य तथा किसी नई जिम्मेदारी की अधिक्ता रहेगी घर परिवार की उल्यनों से ध्यान हटा कर अपने वैविशाय नौकरी पर आप अधिक ध्यान दे नौकरी पेसा व्यक्ती अपने लक्षय को पूर्ण करने में समर्थ रहेंगे साथिसाथ इस्थान परिवर्तन संबंदी समाचार भी आपको प्राप्त हो सकता है साथिसाथ वैवसाय संबंदी नई नई बातों की जानकरी आपको प्राप्त होगी इससे आत्म विश्वास बढ़ेगा ओफिस के काम से किसी टूर पर भी आपको जाना पड़ सकता है साथ ही बॉनस या तरक्की के भी योग बने हुए हैं अपने संपर्क सूत्रों के दाइरे को और अधिक विश्टरित करना आपके लिए फायदेवंद साबित होगा साथिसाथ ओफिस में कोई ऐसी गलती या आप से चूक हो सकती है जिससे आपको अधिकारियों की डाट का भी सामना करना पड़ सकता है इसलिए थोड़ा साफधान रहें शाथिसाथ कारेच्षेत्र में मरम्मत वैं रंग रोगन संबंदिक कार्यों की भी योज ना बनेगी युवा वर्ग को अपने केरियर संबंदी कोई महत्पपोन सूच ना मिल सकती है जिस से उनको बहुती खुसी प्राप्त होगी कमीशन संबंदित वैवसाय में भी आपको सफलता प्राप्त होगी नौकरी करने वालों के लिए यह समय बहुती अच्छा साबित होगा दोस्तों बात अगर आपके स्वास्थ की करें तो यह समय ब्लड प्रेशर तथा डायवेटेज की परिशानी से संबंदित लोग अपना ध्यान अवश्य रखें तनाव को अपने उपर हावी ना होने दें मौसमी बुखार भी रह सकता है अपनी दिन्चरिया को आप शेय मित रखें बदलते मौसम के नकारात्मक प्रभाब काशर आपके स्वास्थ पर भी पढ़ सकता है इसलिए आप आयरुवेदिक चीजों का अधिक से अधिक शेवन करें संतुलित आहार लें और शादिसात योग और प्रणयाम का शहरा लें आपके स्वास्थ के लिए अच्छा रहेगा